डुबकी लगाई लक्षद्वीप में और डूब गया मालदीव। देखना 2025 में मोदी जी मालदीव के हाथों में कटोरा पकड़ा देंगे। अगर भारत ने ठुकराया तो बर्बाद हो जाएगा मालदीव, खाने पीने के पड़ जाएंगे लाले। और चीन भी यही तो चाहता है। मालदीव की अर्थव्यवस्था में भारत का बड़ा योगदान है और कई चीजों को लेकर वो पूरी तरह से भारत पर निर्भर है। लेकिन मालदीव में चीन समर्थित सरकार के सत्ता में आने के बाद से भारत के साथ उसके रिश्तों में काफी तनाव आ गया है। श्रीलंका, पाकिस्तान के बाद क्या मालदीव अब चीन का नया शिकार बनने वाला है? क्योंकि गाहे बगाहे मालदीव का चीन प्रेम दिख ही जाता है। लेकिन ये प्रेम मालदीव को कंगाली की राह पर ले जाकर छोड़ेगा। श्रीलंका और पाकिस्तान को आर्थिक तौर पर बर्बाद करने में चीन का बड़ा हाथ है। दोनों देश चीनी कर्जजाल में फंस चुके हैं और अब उसी राह पर मालदीव है। दरअसल मालदीव भारत का एक भरोसेमंद पड़ोसी देश है, लेकिन जिस तरह से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लक्षद्वीप की यात्रा पर मालदीव के मंत्रियों ने टिप्पणी की है, इससे नुकसान मालदीव का ही होना है, क्योंकि मालदीव की अर्थव्यवस्था में भारत का बड़ा योगदान है और कई चीजों को लेकर वो पूरी तरह से भारत पर निर्भर है। लेकिन मालदीव में चीन समर्थित सरकार के सत्ता में आने के बाद से भारत के साथ उसके रिश्तों में काफी तनाव आ गया है। मालदीव की इकोनॉमी टूरिज्म पर ही डिपेंड करती है। वहां की जीडीपी का करीब 28 प्रतिशत हिस्सा टूरिज्म का है, जबकि फॉरेन एक्सचेंज में भी करीब 60 फीसदी योगदान टूरिज्म सेक्टर का है। ऐसे में अगर भारत मुंह फेरता है तो मालदीव को आर्थिक तौर पर भारी नुकसान उठाना पड़ेगा। मालदीव और भारत के बीच पिछले वर्ष 500 मिलियन डॉलर से अधिक का कारोबार भी हुआ था। इस वर्ष भी यह लगातार बढ़ भी रहा है। मालदीव और भारत के बीच तीन दशक पहले ट्रेड एग्रीमेंट हुआ है। इस एग्रीमेंट के तहत मालदीव भारत से उन वस्तुओं का आयात करता है जो दूसरे देशों को निर्यात नहीं होता है। इसके अलावा मालदीव के इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट में भी भारत का पैसा लगा है। साल 2023 में भारत ने मालदीव से जहां 41 करोड़ डॉलर का निर्यात किया था, वहीं इकसठ दशमलव नौ लाख डॉलर का आयात किया था। 2022 में निर्यात का आंकड़ा उनचास करोड़ डॉलर था, जबकि आयात का आंकड़ा इकसठ पॉइंट नौ लाख डॉलर था। और दोस्तों, आपको बता दूं कि सबसे ज्यादा भारतीय टूरिस्ट पहुंचते हैं मालदीव। आज की तारीख में भारतीयों के लिए मालदीव एक बेस्ट टूरिस्ट स्पॉट है। वर्ष 2023 में भारत से दो लाख दस हजार लोग मालदीव घूमने पहुंचे थे। सोचो अगर भारतीय यहाँ जाना बंद कर दें तो फिर मालदीव का क्या हाल होगा। इससे पहले साल 2022 में दो लाख चालीस हजार और 2021 में दो लाख नौ हजार और 2020 में कोरोना महामारी के दौरान भी तिरसठ हजार भारतीय मालदीव घूमने के लिए गए थे। दिसंबर 2023 तक इस द्वीप पर कुल सत्रह लाख सत्तावन हजार नौ सौ उनतालीस टूरिस्ट आए थे। इनमें से सबसे ज्यादा टूरिस्टों की संख्या भारतीयों की थी। भारतीयों के बाद सबसे ज्यादा रूस और चीन के लोग पहुंचे थे। ऐसे में मालदीव के लिए पर्यटन उद्योग बेहद जरूरी है। साल 2021 में इस द्वीप को पर्यटन से लगभग तीन पॉइंट उनचास बिलियन अमेरिकी डॉलर का रेवेन्यू मिला था। साल 2021 की डेटा के अनुसार इस साल भारत मालदीव के तीसरे सबसे बड़े व्यापार भागीदार के रूप में उभरा था। मालदीव का मुख्य आय का जरिए टूरिज्म है, वहां कोई भारत के जैसा टैक्स सिस्टम नहीं है। आपको बता दें कि मालदीव क्षेत्रफल में दिल्ली के मुकाबले पांचवां हिस्सा है। हिंद महासागर के द्वीप पर स्थित मालदीव की आबादी में अट्ठानवे फीसदी मुस्लिम है, बाकी दो प्रतिशत अन्य धर्म हैं। यहाँ की कुल आबादी करीब पाँच लाख है। मालदीव करीब 1200 द्वीपों का एक समूह है। ज्यादातर द्वीपों में कोई नहीं रहता है। मालदीव का क्षेत्रफल 300 वर्ग किलोमीटर है, यानी आकार में ये दिल्ली का पांचवां हिस्सा है। यह द्वीप भारत से मुख्य रूप से स्क्रैप धातुएं आयात करता है। इसके अलावा इंजीनियरिंग गुड्स, औद्योगिक उत्पाद जैसे फार्मास्यूटिकल्स, रडार उपकरण, रॉक बोल्डर और सीमेंट के लिए भारत पर निर्भर है। मालदीव खाने के लिए भारत पर ही निर्भर है। चावल, आटा, मसाले, फल सब्जियां, चीनी, पोल्ट्री प्रोडक्ट के लिए मालदीव की निर्भरता भारत पर टिकी है। इसके अलावा प्लास्टिक और लकड़ी के सामान को भी मंगाता है। अब तो घबराना मालदीव को है, भारत को नहीं। फिलहाल भारत की इकोनॉमी करीब 3.75 ट्रिलियन डॉलर की है, जबकि मालदीव की इकोनॉमी करीब 6.5 बिलियन डॉलर की है। मजेदार बात यह है कि हर साल भारतीय विदेश घूमने पर करीब पैंसठ बिलियन डॉलर खर्च कर देते हैं, यानी मालदीव की जितनी जीडीपी है उससे दस गुना ज्यादा भारतीय हर साल विदेश घूमने पर खर्च कर देते हैं। इसलिए घबराना तो मालदीव को है, जो हर तरह से भारत के ऊपर निर्भर है। इसके अलावा मालदीव को भारत कई बड़े आर्थिक अनुदान भी दे चुका है, जिसमें माले में हुकुरु मिस्की का रिनोवेशन, उच्च प्रभाव सामुदायिक विकास परियोजनाएं और अन्य द्विपक्षीय परियोजनाएं शामिल हैं। भारत बिना किसी स्वार्थ मालदीव को कर्ज देकर मदद कर रहा था। वहीं दूसरी तरफ चीन ने मालदीव में भी परियोजनाएं शुरू की, उसमें जमकर कर्ज दिया और देश को कर्ज में डुबो दिया। अब मालदीव चीन की चाल में फंस रहा है। गौरतलब है कि मालदीव के राष्ट्रपति मोहम्मद मुइज्जू का चीन की तरफ झुकाव है। अब इस बीच जब भारतीय मालदीव को लेकर नाराज है, तो फिर मालदीव की इकोनॉमी पर कब्जा करने के लिए चीन कोई नई चाल चल सकता है, क्योंकि 2023 में मालदीव आने वाले चीनी पर्यटकों की संख्या में अचानक तेज बढ़ोतरी देखने को मिली। 2022 में मालदीव पहुंचने वाले टूरिस्टों में चाइनीज सत्ताईसवें नंबर पर था, जो 2023 में अचानक तीसरे नंबर पर पहुंच गया है। पिछले कुछ वर्षों में मालदीव ने चीन से भारी कर्ज लिया है। आंकड़ों के मुताबिक फिलहाल मालदीव की जीडीपी करीब 6.5 बिलियन अमेरिकी डॉलर की है, जबकि मालदीव के बजट का करीब 10 फीसदी हिस्सा चीन का कर्ज चुकाने में चला जाता है। चीन मालदीव में व्यापक स्तर पर निवेश कर रहा है, जिसमें बुनियादी ढांचे, व्यापार और ऊर्जा क्षेत्रों पर उसकी पकड़ बढ़ गई है। कई ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं जिनमें चीन और मालदीव मिलकर आइलैंड पर होटल बना रहे हैं। यानी भविष्य में अगर कर्ज समय पर नहीं वापस हुए तो मालदीव के आइलैंड भी चीन के हाथों में जा सकते हैं।